Hello everyone, welcome to my YouTube channel English Literature Zone. आज के वीडियो का टॉपिक है The Merchant Of Venice, जो कि विलियम शेक्सपियर का काफ़ी फेमस कॉमेडी है। इसको ट्रेजेडी भी कहा जाता है और रोमांटिक भी, कहीं ना कहीं इसमें रोमांस भी दिखाया गया है। तो वो है, उसके बारे में पढ़ेंगे, उसके समरी को देखेंगे। तो वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो काफ़ी इजी लैंग्वेज में होगा, वीडियो के थ्रू आपका हेल्प होता है, आपके सिलेबस का है, तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट करके बताना वीडियो आपको कैसा लगा। ठीक है, इससे पहले भी हम शेक्सपियर के ढेर सारे प्लेज पे हम ऑलरेडी वीडियो बना रखे हैं। अगर आपको शेक्सपियर का कोई भी प्ले का नोट चाहिए तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो। वहाँ अलग एक सेक्शन बना हुआ है विलियम शेक्सपियर के नाम से, जिसमें आपको शेक्सपियर का ढेर सारा वर्क ऑलरेडी अपलोड मिल जाएगा। या तो फिर हम मतलब आप इस चैनल, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी हम उसका लिंक दे देंगे उस प्लेलिस्ट का, आप लिंक के थ्रू भी उस प्लेलिस्ट में देख सकते हो कौन कौन सा वर्क अपलोड है जो आपको चाहिए। तो वीडियो शुरू करते हैं हम लोग आज की। The Merchant Of Venice is one of the best comedy. Merchant of Venice जो है one of the best comedy play है, रिटर्न बाय विलियम शेक्सपियर, जिसको किसके द्वारा लिखा गया है? विलियम शेक्सपियर के द्वारा लिखा गया है। फिर आगे है, it is a five act play, यह पांच एक्ट का प्ले है, like the most of Shakespeare play. Shakespeare के ज्यादातर प्ले की तरह ही ये भी जो है The Merchant Of Venice भी पांच एक्ट का प्ले है। It tells the story of a merchant, यह हमें एक मर्चेंट, एक व्यापारी की कहानी बताता है, कॉल्ड एंटोनियो। एंटोनियो नाम की एक व्यापारी की कहानी बताता है, who wants to help his friend, जो कि चाहता है अपने फ्रेंड की मदद करना, बैशियानो, बैसेनियो, बैसेनियो नाम के एक फ्रेंड की हेल्प करना चाहता है। ठीक है, but he has invested his money, लेकिन क्या हुआ है कि एंटोनियो अपना सारा पैसा इन्वेस्ट कर चुका है इन थ्री ट्रेडिंग शिप, अपने तीन व्यापारी शिप, तीन जहाज में अपना सारा पैसा इन्वेस्ट कर चुका है। So Antonio borrow money from a money lender Shylock, इसलिए जो एंटोनियो है अपने फ्रेंड की हेल्प के लिए मतलब उधार लेता है कुछ पैसे एक मनी लेंडर से, मनी लेंडर जो पैसे उधार देता है शाइलॉक नाम के मनी लेंडर से। There are many character in this play, इस प्ले में ढेर सारे कैरेक्टर है, but the whole story of this play, लेकिन जो पूरी स्टोरी है इस प्ले की, moves around its three major character, तीन मेजर कैरेक्टर के चारों ओर घूमती है, जैसे नेम जिसका नाम है एंटोनियो, बैशियानो एंड शाइलॉक। ठीक है, ये तीन मेन इंपॉर्टेंट है। एक पोर्शियो भी काफी इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है। इट इज बिलीव्ड, ऐसा माना जाता है, to have written between 1596 and 1597, ऐसा माना जाता है कि इस प्ले को 1596 से 1597 के बीच लिखा गया था। The play has many themes, play में का ढेर सारा थीम्स है, इट मीन्स विषय है, ढेर सारे सब्जेक्ट को फॉलो करता है। Some of them most important are, उसमें से कुछ जो बहुत महत्वपूर्ण है वो है प्रिजुडाइस। प्रिजुडाइट इट मीन्स इसमें क्या दिखाया गया है ना, मतलब एक तरह से भेदभाव, अंतर को दिखाया गया, पक्षपात को दिखाया गया, एंड सोशल इनजस्टिस, सामाजिक अन्याय को दिखाया गया, रिवेंज को दिखाया गया है, बदला, एंड फॉरगिवनेस, और कहीं ना कहीं दिखाया गया है एक फॉरगिवनेस इट मीन्स किसी को क्षमा करना, वो चीज दिखाया गया है। मनी एंड लव, पैसा और लव भी दिखाया गया है। The author of the Merchant Of Venice, Merchant Of Venice के जो ऑथर है विलियम शेक्सपियर। अब हम लोग थोड़ा सा ऑथर के बारे में पढ़ेंगे। Was a great English sonneteer, सबको पता है कि महान इंग्लिश सोनेटर थे। इट मीन्स सोनेट लिखते थे, 14 लाइन्स की पोएम्स को सोनेट कहते हैं। एंड प्ले राइट थे और नाटककार थे। And is considered as the greatest writer of English literature, और इंग्लिश लिटरेचर के ग्रेटेस्ट राइटर के रूप में भी माने जाते हैं William Shakespeare. He is often called Bard of Avon, उनको बार्ड ऑफ एवन के नाम से जाना जाता है, ठीक है, विलियम शेक्सपियर को, और इंग्लैंड का नेशनल पोइट भी कहा जाता है। He has written approximately 39 plays, लगभग 39 प्लेज वो लिख रखे हैं, 154 सोनेट्स लिख रखे हैं in his whole literary career, अपने पूरी साहित्यिक करियर में लगभग इतना वर्क वो लिख रखे हैं। His play have been translated into many languages, उनके वो मतलब प्ले को ढेर सारे लैंग्वेज में ट्रांसलेट किया गया है वर्ल्ड वाइड, इट मीन्स पूरे वर्ल्ड में। He is largely known all over world, मतलब पूरे वर्ल्ड में जाने जाते हैं mainly for his tragedies, mainly अपनी ट्रेजेडी के लिए जाने जाते हैं। Hamlet, Othello, King Lear and Macbeth, ये चारों पे हम ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर रखे हैं, लेकिन ये सब शेक्सपियर का काफी फेमस वर्क है। He also wrote many world famous comedy, ढेर सारा वर्ल्ड फेमस कॉमेडी भी लिख रखे हैं एंड हिस्टोरिकल प्लेस भी लिख रखे हैं, सच है जैसे कि मिड समर नाइट्स ड्रीम, इस पे भी वीडियो अपलोड है, एज you like it, इस पे भी आपको वीडियो मिल जाएगा, ट्वेल्थ नाइट पे भी, मच एडो अबाउट नथिंग पे भी, द टेम्पेस्ट पे भी, ये सब पे ऑलरेडी मिल जाएगा। सॉरी, द टेम्पेस्ट पे नहीं मिलेगा शायद, किंग लियर पे अपलोड है। Richard second, Henry fifth, Henry fourth part one and many others, इस तरह से इनका कुछ हिस्टोरिकल प्ले भी नीचे मेंशन किए हुए हैं, तो ये सब इनका फेमस वर्क है। अब आगे है the story of this play, इस प्ले की जो कहानी है, मतलब हम लोग का जो प्रेजेंट प्ले है, स्टार्ट्स, स्टार्ट्स इन वेनिस, ये शुरू होती है वेनिस से, वेनिस एक जगह है। बैसेनियो ए नोबल मैन, और एक बैसेनियो जो कि हम बताएँ एक नोबल मैन रहता है, मतलब थोड़ा अच्छा इंसान रहता है, पैसा वाला ही रहता है। आस्क टू बोरो मनी, मतलब चाहता है कुछ पैसे उधार लेना, from his dear friend and wealthy merchant Antonio से, ठीक है। जो बैसेनियो है ये भी थोड़ा पैसा वाला ही रहता है, बट ये क्या चाहता है अभी इसको मतलब कुछ पैसे उधार लेने हैं अपने फ्रेंड, किससे, अपने फ्रेंड जो कि उसका फ्रेंड जो है काफी वो भी धनवान है, मर्चेंट है, व्यापारी है, एंटोनियो से। Bassanio needs money to court Portia, Bassanio को पैसा चाहिए क्योंकि वह मतलब शादी करना चाहता है पोर्शिया नाम की लड़की से, जो कि नो डाउट ये भी एक काफी इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है, ठीक है। ए वेल्दी ईयरेस, एक वेल्दी एक धनवान ईयरेस, इट मीन्स एक उत्तराधिकारिणी होती है, मतलब इट मीन्स इनके पिता के पास ढेर सारा पैसा था, इनके फादर के पास, कहीं के राजा थे, तो ये भी मतलब बहुत वेल्दी धनवान रहती है। Who lives in the city of Belmont, जो कि बेलमोंट नाम के शहर में रहती है। अल्दाव हालाँकि Antonio doesn't have cash, Antonio के पास तो अभी कैश नहीं है, because his own money is all invested in a number of trade ship, कि उन, उसका जो पैसा है सारा इन्वेस्ट किया गया है, उसका जो व्यापारी शिप मतलब जहाज में इन्वेस्ट कर रखा है, that are still at sea, जो कि अभी तक समुद्र में है। एंटोनियो सजेस्ट, एंटोनियो मतलब अब सलाह देता है that कि Bassanio secure the loan from one of the city's money lender, कि तुमको शहर के किसी दूसरे मनी लेंडर से, मतलब शाहूकार जो पैसा उधार देता है उससे पैसा लेना चाहिए। And named on Antonio as the loans guarantor, और लोन के गारंटर के रूप में एंटोनियो का नाम दे देना चाहिए, क्योंकि एंटोनियो भी काफ़ी पैसा वाला है, तो ये बताता है एंटोनियो उसको ऐसा सजेस्ट करता है। इन बेलमोंट, और बेलमोंट में क्या हो रहा है, जहाँ पे पोर्शिया है, Portia expresses sadness over the term of her father will. Portia क्या कर रही है ना, एक तरह से एक अपना दुख प्रकट कर रही है कि वो अपने फादर के विल को लेके, मतलब उसके फादर एक विल तैयार कर रखे हैं अपने मृत्यु के टाइम, विच स्टिपुलेट्स, जिसके अकॉर्डिंग क्या होता है ना, जिसके, जिसमें शर्त रखी गई है दैट कि she must marry the man who correctly pick one of three casket. वह उसी इंसान से शादी कर सकती है, उसी मैन से शादी कर सकती है जो कि तीन कास्केट में से, अब कास्केट क्या होता है ना, थ्री कास्केट्स है ना, कास्केट एक छोटा सा बॉक्स होता है जो मेनली ज्वेलरी, लेटर या कुछ बहुत ज़्यादा जो कुछ इंपॉर्टेंट जैसे वैल्यूबल ऑब्जेक्ट है, मूल्यवान सामान है, उसको रखने के लिए यूज़ किया जाता है, एक छोटा बॉक्स। तो ये क्या करना है ना, किसी एक कास्केट को यूज़ करना है दैट कॉन्टेंट्स पोर्शियाज पिक्चर, जिसमें कि पोर्शिया की पिक्चर है, ठीक है। मतलब ऐसा लड़का आए, तीन कास्केट में से एक कास्केट को चूज करे और वो अगर उस कास्केट में पोर्शिया की पिक्चर निकलती है तब वो पोर्शिया से शादी कर सकेगा। To claim her hand in marriage, मतलब पोर्शिया का पिक्चर निकलना चाहिए कास्केट में, ताकि मतलब जिससे वो जो भी आदमी आएगा वो पोर्शिया से शादी कर सकेगा। One of casket is made of gold, एक कास्केट जो है उसमें गोल्ड का बना था, one silver and the last one is made of lead, और लास्ट जो है लेड का बना था, एक सिल्वर का बना था। द फर्स्ट सूटर्स, अब जो पहला लड़का आता है, Prince of Morocco chooses the gold casket. अब जो प्रिंस ऑफ मोरक्को आता है वो क्या करता है, गोल्ड का कास्केट चूज कर लेता है एंड ओपन इट, और फिर इसको ओपन करता है टू फाइंड ए स्कल, और उसमें क्या मिलता है, एक स्कल मिलता है। स्कल क्या होता है ना, एक ब्रेन का, एक ब्रेन का क्या होता है ना, बोन, ब्रेन का मतलब एक फ्रेमवर्क होता है, तो वो मिलता है विथ ए रिजेक्शन लेटर, और साथ में उसमें एक रिजेक्शन लेटर रहता है। और इसी टाइम ऑल मतलब एक कोट्स आता है, all that glisters is not gold, कि जो भी चमकता है, ग्लिस्टर्स, ग्लिस्टर्स का यहाँ पे मीनिंग हो जाता है ग्लिटर, कि जो भी चमकीला चीज़ होता है इट्स नॉट मीन्स कि वो गोल्ड होता है। मतलब गोल्ड का कास्केट तो प्रिंस ऑफ मोरक्को चूज किया, लेकिन क्या हुआ कि उसमें कुछ नहीं मिला, उसको रिजेक्शन नहीं मिला, तो इस वजह से यहाँ पे एक मतलब कोट यूज किया गया है इस प्ले में। फिर आगे है Bassanio ask the Jewish money lender. अब बेसेनियो क्या करता है ना, एक ज्यू रिलीजन का एक मनी लेंडर शाहूकार है, Shylock, to lend him 3000 ducats, मतलब एक शाइलॉक जो है ज्यू रिलीजन का जो है उससे 3000 ड्यूकेट्स लोन के रूप में मांगता है। कौन?
Bassanio. After much hesitation, बहुत ज़्यादा हेजिटेशन इट मीन्स मना करने के बाद, शाइलॉक एग्री, शाइलॉक जो है एग्री मान जाता है। हाउएवर, हालांकि when Antonio himself arrive, Antonio खुद वहां पहुंचता है एंड बिगिंस इंसल्टिंग शाइलॉक, और ये क्या करता है, एंटोनियो शुरू कर देता है इंसल्ट करना शाइलॉक की for charging high interest on his loans, क्योंकि शाइलॉक है ना बहुत ज़्यादा लोन्स पे इंटरेस्ट मांग रहा था, ठीक है, तो इस वजह से ये एंटोनियो आके इसको मतलब बेइज्जत करने लगता है। शाइलॉक प्रपोजेज ए बिजर, शाइलॉक यहाँ पे एक मतलब बेजर इट मीन्स एक अजीब सा अल्टरनेटिव विकल्प रखता है, ठीक है, विचित्र सा। He will not charge interest, वो बोलता है कि वह इंटरेस्ट चार्ज नहीं करेगा, इट मीन्स सूद नहीं लेगा, फॉर थ्री मंथ, तीन महीने का। हाउएवर इफ एंटोनियो डिफॉल्ट्स, कि अगर एंटोनियो क्या करता है, पैसा वापस नहीं करता है, है Shylock will be entitled to cut, तो शाइलॉक क्या होगा, शाइलॉक को हक मिल जाएगा टू कट वन पाउंड, एक पाउंड कट करने का of flesh from anywhere on Antonio's body. तो शाइलॉक क्या कर सकता है, एंटोनियो के बॉडी से एक पाउंड फ्लैश कट कर सकता है अगर तीन महीने के अंदर ये जो है पैसा वापस नहीं किया। हम तीन महीने का कोई मतलब शाइलॉक ऐसा बोलता है कि, कि हम तीन महीने का कोई तुमसे नहीं लेंगे इंटरेस्ट, बट तीन महीने के अंदर अगर तुम पैसा वापस नहीं किया तो ये क्या करेगा, वो हकदार हो जाएगा किस चीज़ का, एंटोनियो का एक पाउंड फ्लैश कट करने का, ठीक है, उसके शरीर से। Confident that his ship will return to Venice, अब ये एंटोनियो एग्रीज, एंटोनियो क्या होता है ना, इस चीज़ के लिए मान जाता है, उसको लगता है मेरा शिप तो रिटर्न आ ही जाएगा समुद्र से और फिर मेरे पास पैसा आ जाएगा, तो ये इस चीज़ के लिए मान जाता है Antonio. Meanwhile Lorenzo a friend of Bassanio's, Lorenzo नाम का एक फ्रेंड रहता है बेसेनियो का, has fallen in love with Shylock's daughter, जिसको कि शाइलॉक की एक बेटी है जेसिका, उससे प्यार हो जाता है। वन नाइट, एक रात, when Shylock goes out, Shylock बाहर गया होता है, Jessica steals a large sum of money, ढेर सारा पैसा चुरा लेती है जेसिका अपने पिता शाइलॉक का, फ्रॉम हर फादर, अपने पिता का, एंड इलॉप्स एज प्लान्ड, और इलॉप्स इट मीन्स भाग जाती है वहां से जैसा कि वो योजना बनाई थी, विथ लॉरेंजो, लॉरेंजो के साथ। Lorenzo and Jessica along with Bassanio travel to Portia estate, ये लोग मतलब लॉरेंजो, जेसिका और बेसेनियो, ये तीनों पोर्शिया के स्टेट, इट मीन्स पोर्शिया का जहाँ घर है वहां पहुंचते हैं। The prince of Aragon is the next of Portia's suitors, अब जो नेक्स्ट सूटर्स लड़का आया था पोर्शिया के लिए वो प्रिंस ऑफ एरागॉन था। To try to solve the riddle, ये भी पहेली सॉल्व करने की कोशिश करता है, ऑफ द कास्केट्स, वो कास्केट चूज करने की कोशिश करता है। After much deliberation, it means बहुत ज्यादा सोचने के बाद ही चूजेस सिल्वर, वह क्या करता है, prince of Aragon silver box को चूज करता है, विच इज रॉन्ग, जो कि गलत ही था। As the prince of Aragon leaves, और जैसे ही वहां से प्रिंस ऑफ एरागॉन जाता है, Bassanio Bassanio arrives laden with gift for Portia. वहाँ बेसेनियो पहुंचता है ढेर सारा गिफ्ट लेके पोर्शिया के लिए। ए फ्यू वीक्स पास से, अब कुछ वीक्स गुजर गया, सप्ताह गुजर गया, एंड न्यूज अराइव, वहाँ पे न्यूज पहुंचती है that Antonio's ship have been lost at the sea, कि एंटोनियो का जो शिप है वो समुद्र में खो गया है। दाव हालांकि Shylock has been unable to locate Jessica. अब शाइलॉक भी जो वापस आया है तो उसको जेसिका अपनी बेटी नहीं मिल रही है। ही कंसोल्स हिमसेल्फ, वह खुद को सांत्वना देता है that he will have his revenge in the form of the pound of flesh. वह मतलब सोचता है कि हम पक्का इस चीज़ का, सब चीज़ का रिवेंज लेंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं बेसेनियो का फ्रेंड था लॉरेंजो जो कि जेसिका से शादी किया, और बेसेनियो भी एंटोनियो से रिलेटेड है, तो इसको लगता है कि, कि अब हम पक्का बदला लेंगे एंटोनियो का, मतलब वन पाउंड फ्लैश कट करके जो जो उसके साथ हुआ है गलत। Promise to him by his contract with Antonio, जो कि उसे कॉन्ट्रैक्ट के अनुसार उसको करना था एंटोनियो के साथ, उसका एक पाउंड फ्लैश कट करना था। फिर आगे यहाँ पे शाइलॉक कुछ लाइन यूज करता है, उसको हम मेंशन किए हुए हैं। इफ यू प्रिक अस, अगर तुम मुझे मतलब कुछ भी चुभाते हो या फिर काटते हो, डू वी नॉट ब्लीड, क्या मेरा ब्लड नहीं निकलेगा। इफ यू टैकल अस, क्या तुम मुझे अगर टैकल करते हो, इट मीन्स गुदगुदी लगाना, डू वी नॉट लाफ, क्या मेरे मतलब मैं हम हंसेंगे नहीं। इफ यू पॉइजन अस, क्या तुम मुझे जहर देते हो, डू वी नॉट डाई, क्या हम लोग मरेंगे नहीं। एंड इफ यू रॉन्ग अस, कि अगर तुम लोग कुछ गलत करते हो हम लोग के साथ, शैल वी नॉट रिवेंज, क्या हम लोग बदला नहीं लेंगे। क्योंकि ये अभी इस टाइम क्या कर, कोशिश कर रहा है, एंटोनियो से बदला लेने की कोशिश कर रहा है, सारा जो भी हुआ उसके साथ, उसकी बेटी, बेटी जो भाग गई है जेसिका, तो इस वजह से ये इस, उस टाइम शाइलॉक ये लाइन यूज करता है। बैक एट बेलमोंट, अब बेलमोंट में वापस सीन आता है। Bassanio chooses the correct casket lead, Bassanio जो है सही कास्केट चूज कर लेता है लेड का। टू शील देयर बेट्रोथल, अपनी सगाई को मतलब शील इट मीन्स फिक्स करने के लिए। Portia gives him a ring, Portia क्या करती है उसको एक रिंग देती है, instructing him never to lose it और गिव इट अवे, मतलब एक रिंग देते हुए बताती है कि तुम कभी इस रिंग को खोना मत, अपना सगाई फिक्स करती है क्योंकि ये जो है बेसेनियो सही कास्केट चूज कर लिया है, तो रिंग देके बोलती है कि तुम इस रिंग को कभी किसी को देना मत और ना ही खोना। देन तभी नेरिशा मेड ऑफ पोर्शिया, नेरिशा जो है पोर्शिया की मेड एंड बेसेनियो's फ्रेंड, और बेसेनियो का एक और फ्रेंड है ग्रेंटियानो अनाउंसेस, ये दोनों भी अनाउंस करते हैं that they too intend to wed, कि ये लोग भी शादी करने वाले हैं। इट मीन्स किसकी मेड, पोर्शिया की मेड जो है नेरिशा, और फिर एक और फ्रेंड है बेसेनियो का ग्रैंड ग्रेटियानो, ये दोनों शादी के लिए रेडी हो जाते हैं। हाउएवर हालांकि जस्ट ए लेटर अराइव, तभी तुरंत उस टाइम क्या होता है ना, एक लेटर पहुंचता है फ्रॉम एंटोनियो, एंटोनियो की तरफ से विथ न्यूज, इस न्यूज के साथ ऑफ हिज लॉस्ट शिप, कि उसका शिप खो गया है, And Shylock intention to collect his pound of flesh, और शाइलॉक जो है उसका एक पाउंड ऑफ फ्लैश कट करने वाला। ये न्यूज पहुँचता है किसके पास? बेसेनियो के पास। Portia gives Bassanio enough money. अब पोर्शिया के पास तो बहुत ज्यादा पैसा है, तो बेसेनियो को देती है बहुत पैसा टू रीपे द लोन, उस लोन को फुलफिल करने के लिए। As Bassanio hurries off to Venice, और बेसेनियो भी जल्दी से वेनिस के लिए निकल जाता है। Portia hatches a plan of her own to save Antonio. अब एंटोनियो को बचाने के लिए पोर्शिया भी एक प्लान बनाती है। In the court in Venice, अब वेनिस में जो कोर्ट का सीन आता है दरबार का, Shylock demands his pound of flesh. Shylock चाहता है कि अब हमको एक पाउंड फ्लैश चाहिए एंटोनियो का। The duke presiding over the court seeks legal advice from a lawyer. अब ड्यूक क्या करता है ना, प्रिजाइडिंग इट मीन्स जो कोर्ट के कुछ अध्यक्ष हैं, सीक्स लीगल एडवाइस, उनसे कुछ लीगल एडवाइस लेता है फ्रॉम द लॉयर। एक लॉयर है, एक लॉयर है जो है बेल्जो, बेल्जर से लीगल एडवाइस लेता है। Who is Portia in disguise, जो कि पोर्शिया है और अपना वेश बदले हुए, ठीक है। पोर्शिया क्या करती है, अपने प्लान जो बनाती है, इस प्लान के अकॉर्डिंग अपना वेश बदलकर बेल्जर नाम का एक लॉयर बन जाती है और वहां पहुंचती है। तो ये जो राजा है वहां जो फैसला लेने वाला है कि एंटोनियो का फ्लैश एक पाउंड कट होगा या नहीं, तो ये राजा एडवाइस लेता है बेल्जर से, ठीक है। Portia pleads for Shylock to have mercy on Antonio. अब पोर्शिया निवेदन करती है, मतलब जो कि अपना वेश बदल के लॉयर बनी हुई है, वो शाइलॉक से कि प्लीज मतलब माफ कर दो एंटोनियो को या उस पर थोड़ा दया दिखा दो। Bassanio offers nine thousand ducats but Shylock refuses to accept. Bassanio भी है, इसको क्या करता है, थ्री थाउजेंड ड्यूकेट्स लिया था लोन, लेकिन नाइन थाउजेंड उसको ऑफर करता है, लेकिन फिर भी शाइलॉक रिजेक्ट कर देता है, क्योंकि अब इसको तो अपना रिवेंज लेना है, बदला लेना है, लेट हो गया है, थ्री मंथ से ज़्यादा हो गया है टाइम, तो अब इसको अपना बदला दिख रहा है। फिर आगे हम Belzer explains the bond is for flesh. Belzer अब क्या करता है ना, करती है, एक्सप्लेन करती है कि, कि जो बॉन्ड बना था वो तो फ्लैश का बना था, but not for a single drop of blood, ना कि एक भी बूंद ब्लड का, ठीक है। तुम ठीक है एक पाउंड फ्लैश ले लेना, लेकिन एक भी बूंद ब्लड नहीं गिरना चाहिए, क्योंकि ब्लड का मतलब बॉन्ड नहीं बना था। If Shylock sheds even a drop of blood, अगर शाइलॉक एक भी बूंद गिराता है ब्लड का, while cutting Antonio's flesh, Antonio के फ्लैश को कट करते time, that all of Shylock's wealth, तो शाइलॉक का जितना भी वेल्थ है, पैसा है, will be confiscated by the state, तो वो राज्य के द्वारा जब्त कर लिया जाएगा सारा धन शाइलॉक का। Antonio and the duke show mercy, अब एंटोनियो और जो ड्यूक हैं पूरा थोड़ा दया दिखाते हैं एंड सेज और कहते हैं, यहाँ पे शाइलॉक पे ना ये भी आरोप लगता है कि वो एंटोनियो को मारना चाहता है, जो कि गलत था, तो इस वजह से यहाँ पे उस पे मतलब ये होता है कि क्या कि तुम्हारा सारा धन ले लिया जाएगा। तो अब ये एंटोनियो और ड्यूक जो है शाइलॉक पे दया दिखाते हुए कहते हैं कि Shylock must only give half his wealth to Antonio, कि शाइलॉक को सिर्फ अपना हाफ ही देना है, एंटोनियो को अपना धन का आधा हिस्सा ही देना है, and promise to leave the other half, और ये वादा करना है कि जो दूसरा हाफ है ऑफ his wealth, उसके धन का, To to Jessica and Lorenzo after his death, कि वो अप, अपने मतलब बेटी जो है उसकी जेसिका और लोरेंजो, जिससे कि जेसिका शादी की है, उसके लिए वो अपना आधा धन छोड़ के जाएगा। उसकी डेथ के बाद उन लोग का आधा हिस्सा हो जाएगा। इन एडिशन, और इस यहाँ पे एक और शर्त ये रखा जाता है, Shylock must convert to Christianity, कि शाइलॉक को क्रिश्चियनिटी अपनाना होगा, क्रिश्चियन बनना होगा। डिवास्टेड शाइलॉक एक्सेप्ट, अब शाइलॉक जो पूरी तरह निराश हो गया है ये इस चीज़ को एक्सेप्ट कर लेता है कि ठीक है, हम सारा मतलब जो भी शर्त है सारा स्वीकार करते हैं। एज पोर्शिया इज लिविंग, अब जब वहां से पोर्शिया जा रही है जो कि लॉयर के वेश में थी, वो स्टिल is बेल्थजर द लॉयर, अभी भी जो बेल्थजर लॉयर के रूप में है। Bassanio tries to offer her money in thanks for her favourable judgement, मतलब उसको धन्यवाद देने के लिए उसे बोलता है कि मतलब कुछ पैसे ले लीजिए आप। शी रिफ्यूजेस, वह मना करती है, asking for his the ring, और उससे रिंग मांगती है, दैट ही इज वियरिंग, जो वो पहना हुआ था, मतलब जो रिंग उसको पोर्शिया दी थी ना वही रिंग ये मतलब एक मतलब एक प्लान बनाती है, मांगती है मुझे पैसे नहीं चाहिए, मुझे वो रिंग दे दो। Thinking of his vow never to part with it, मतलब वो सोचता है कि हम तो वादा किए हुए हैं कि हम इस रिंग से कभी अलग नहीं होंगे। बेसेनियो हेजिटेट, बेसेनियो क्या करता है, हेजिटेट करता है, इट मीन्स मना कर देता है कि हम नहीं दे सकते ring. But after some prodding from Antonio, लेकिन एंटोनियो के कुछ मतलब कुछ टाइम बाद क्या होता है, एंटोनियो उसको उकसाने लगता है, तो एंटोनियो के उकसाने के बाद ही गिव्स इन, वह क्या करता है, रिंग दे देता है। Undisguised Portia and Nerissa return home, अब पोर्शिया और नेरिशा वापस अपने घर आती है एट बेलमंट में। When Bassanio and Gratiano arrives, अब जब बेसेनियो और ग्रेजियानो पहुंचती है, Portia and Nerissa scold them, Portia और नेरिशा उन लोग को डांटती है for giving away their ring, कि तुम लोग मतलब अपना रिंग, क्योंकि ये रिंग पोर्शिया, पोर्शिया तो मांगी ही थी अपना रिंग, और नेरिशा भी मतलब जो रिंग दी थी किसको, नेरिशा दी थी ग्रेजियानो को, तो जो कि फ्रेंड है बेशियान बेसिनियो का, तो ये भी दोनों मतलब दोनों रिंग दी थी, तो दोनों उनको डांटती है कि तुम क्यों अपना रिंग दे दिए। बट आफ्टर सम टाइम, लेकिन कुछ समय बाद, they reveal themselves as the lawyer, लेकिन दोनों अपना आइडेंटिटी बता देती है कि एज ए लॉयर कि हम लोग ही थे। एंड एंटोनियो, अब एंटोनियो रिसीव्स न्यूज, एंटोनियो को भी एक रिसीव न्यूज मिलता है, his ship ships have return safely, कि उसका जो शिप है वो सेफली सुरक्षित सुरक्षापूर्वक वापस आ गया है। द प्ले एंड्स, और प्ले खत्म होता है एज द थ्री कपल्स, जो तीन कपल्स है, इट मीन्स बेसेनियो, पोर्शिया, फिर है ग्रेजियो एंड नेरिशा, और एक और जो जेसिका और लोरेंजो हैं, तो तीनों कपल क्या होता है, prepare to celebrate their marriage, तीनों अपनी अपनी शादी को मतलब सेलिब्रेट करने की तैयारी कर रहे हैं। Through this play Shakespeare shows us, इस प्ले के जरिए शेक्सपियर हमें दिखाते हैं the conflict of the judgement, एक जजमेंट के, एक न्याय के संघर्ष को दिखाते हैं ऑफ टू रिलीजन, दो धर्मों के बीच के। According Judaism, Judaism it mean Shylock जो ज्यू धर्म का था, उसके अनुसार religion Justice means punishing the bad people. वहाँ पे क्या होता है, जस्टिस का अर्थ होता है कि जो बुरा इंसान है उसको पनिश करना। So Shylock wants that type of justice, इसलिए शाइलॉक को वैसा ही जस्टिस चाहिए। उसको चाहिए था कि एंटोनियो मेरे साथ गलत किया है, उसका फ्रेंड गलत किया है, ये लोग टाइम पे पैसा भी वापस नहीं दिया, मेरे, मेरी बेटी के वो भी भगा के ले चला गया है, तो इसलिए हम आपको एंटोनियो का फ्लैश चाहिए एक पाउंड, चाहे इसके बाद एंटोनियो की मौत क्यों ना हो जाती है। तो इस तरीके का जस्टिस ही चाहिए था शाइलॉक को। इन कॉन्ट्रास्ट ऑफ जुडिसिज्म, अब जुडिसिज्म के बिल्कुल अलग मतलब अपोजिट क्रिश्चियनिटी जो है has a softer approach to a justice. इसको सॉफ्टर अप्रोच इट मीन्स मतलब एक थोड़ा नम्र मतलब माना गया है जस्ट न्याय को लेके एंड रिवेंज को लेके क्रिश्चियनिटी में नम्रता दिखाई गई है। Christianity gives a lot of importance in forgiveness and mercy. Christianity में क्या दिखाया जाता है कि इंसान को क्षमा करना और दया दिखाना मेन इंपॉर्टेंट दिया गया कि कोई अगर गलत भी करता है तो उसको क्षमा कर दो। जैसे शाइलॉक को कैसे क्षमा कर दिया गया था, फॉरगिवनेस दिखाया था, कौन कौन, एंटोनियो और जो ड्यूक था, तो क्रिश्चियन था। कौन क्रिश्चियन था, शाइलॉक अगर ज्यू है तो दो जो फ्रेंड हैं एंटोनियो और बेसेनियो, ये दोनों क्रिश्चियन हैं, तो ये लोग अपने रिलीजन के अकॉर्डिंग क्या करता है, माफ कर देता है शाइलॉक को। As like Antonio did in the play, जैसे कि एंटोनियो शाइलॉक के साथ किया अपने रिलीजन के अकॉर्डिंग उसको माफ कर दिया। फिर आगे दस, इस प्रकार the Merchant of Venice is considered as, Merchant of Venice को माना जाता है as one of the best play of English literature, English literature का one of the best play माना जाता है, रिटन बाय विलियम शेक्सपियर, जिसको कि विलियम शेक्सपियर के द्वारा लिखा गया है। तो यहाँ पे ये वीडियो खत्म होता है। वीडियो के थ्रू आपकी हेल्प होती है, आपके सिलेबस का है, तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट करके बताना वीडियो आपको कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।